Hello everyone, welcome back to our channel. My friends, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। और गाइज, मैं दिवाली तक on and off ही video upload कर पाऊंगी और उसके बाद ही रेगुलर होने की कोशिश करूंगी। मैं आजकल सच में बहुत ज़्यादा बिजी चल रही हूँ। और हाँ, शॉर्ट एफ एफ भी मैं जल्द ही स्टार्ट कर दूंगी, क्योंकि मैंने एफ एफ नरेट तो कर लिया है, बस थोड़ी सी रिकॉर्डिंग और एडिटिंग बाकी है। तो बस शॉर्ट एफ एफ भी जल्दी ही स्टार्ट हो जाएगा। Okay, and thank you for everything my friends. और जो कोई भी चैनल पर नए आ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब चलिए आगे का वीडियो एक्सप्लेनेशन हम शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जान को गोल्डन कॉल्ड्रन क्लब में अपने सामने देखकर यीबो को एहसास होता है कि वो जान को इन दिनों कितना मिस कर रहा था। और जान का इनडिफरेंट बिहेव देखकर आगे बढ़कर जान का हाथ पकड़कर यीबो कहता है कि वो दोनों अब साथ में ही घर वापस जाएंगे। जो बात यीबो ने बहुत काम टोन में कहा था, पर जान यीबो के इमोशंस को उसके टोन से समझ गया था। और यीबो के वार्म हाथों की वजह से, जिसने जान के हाथ को सिक्योरली पकड़ा हुआ था, जान को बहुत वार्म और ईज फील हो रहा था। पर जान धीमी आवाज़ में कहता है कि उसे घर जाकर कुछ ड्राफ्ट्स पर काम करना है। जो बात सुनकर यीबो का फेस डार्क हो जाता है और जान को आगे कुछ भी कहने का मौका ना देते हुए यीबो जान को अपने साथ एलिवेटर के अंदर ले जाता है। जिन सब हरकतों से जान को बहुत गुस्सा आता है, पर वो चैंग और हाइक्वान के सामने अपना गुस्सा दिखा नहीं सकता था और ना ही यीबो के हाथ से अपना हाथ छुड़ा सकता था। इसलिए जान अपना गुस्सा अपने मन में ही दबा लेता है, जो गुस्सा यीबो जान के डेलिकेट फेस पर साफ देख पाता है और ये भी देख पाता है कि कैसे जान अपना गुस्सा दबाने की कोशिश कर रहा था, जो देखकर यीबो को अच्छा लगता है और यीबो का खराब मूड फौरन बेटर होने लगता है। वहीं चैंग यीबो और जान दोनों के एक्सप्रेशंस को नोटिस कर पाता है और उसे यीबो की खुशी का कारण समझ नहीं आता, तो वो मन में सोचता है कि जान को गुस्सा दिलाकर यीबो खुश कैसे हो सकता है। दूसरी तरफ प्राइवेट रूम में पहुंचकर हाइक्वान सबसे ज़्यादा डिप्रेस था, क्योंकि वो यहाँ चैंग और यीबो को ड्रिंक करने और बातें करने के लिए लाया था, पर इस वक्त वो और चैंग दोनों बैठे बस अपने सामने दो लव बर्ड्स का एक दूसरे के लिए अफेक्शन देख रहे थे, जहां यीबो एक एक करके सारे डिशेस जान की प्लेट पर रखकर उसे प्यार से कह रहा था कि उसे ये भी खाना चाहिए, वो भी खाना चाहिए, और जान को अपने हाथ से खाना खिलाने की कोशिश कर रहा था। जो यीबो की हरकत देखकर जान कंफ्यूज्ड था कि यीबो आखिर अपने दोस्तों के सामने ऐसा बिहेव क्यों कर रहा था, लेकिन जान यीबो को किसी बात के लिए रिफ्यूज नहीं कर पा रहा था। वहीं जान को खाना खिलाते खिलाते यीबो, चैंग और हाइक्वान तीनों ही ड्रिंक किए जा रहे थे।
और जब तक जान अपना सिर उठाकर फाइनली सबको नोटिस करता है तो पाता है कि तीनों ने मिलकर कई वाइन की बॉटल्स खत्म कर दी थी और चैंग बच्चों की तरह हाइक्वान के कंधे पर अपना सिर रखकर रोए जा रहा था और जी को याद करके कहे जा रहा था कि आखिर उसने क्या गलती की है। फिर रोते रोते आगे कह रहा था कि माना उसने एक गलती की है, पर वो इतना सीरियस तो नहीं था। जहाँ चैंग की हालत देखकर जान को बुरा फील होता है कि तभी जान को अपने कंधे पर भी एक भारी सी चीज़ के लैंड होने का एहसास होता है और जान जैसे ही अपने साइड में देखता है तो पाता है कि यीबो ने अपना सिर जान के कंधे पर रख दिया था और उसकी आंखें स्लाइटली सी बंद थी। जहां हाई क्वान और जान चैंग और यीबो की हालत देखकर हेल्पलेसली एक दूसरे की तरफ देखते हैं, जिसके बाद जान को बहुत एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं यीबो को कार तक ले जाने के लिए, क्योंकि ड्रंक यीबो सिवाय जान के किसी को भी खुद को छूने नहीं दे रहा था। तभी चैंग को अपनी कार में डालते हुए हाई क्वान जान से पूछता है कि क्या वो यीबो को घर ले जा पाएगा, जिस पर जान कहता है कि अगर यीबो ने ज़्यादा परेशान किया तो वो उसे मारकर बेहोश कर देगा, फिर गार्ड से उसे मेंशन में ले जाने को कहेगा। जो बात सुनकर हाई क्वान जान को हैरानी से देखता है, जहां हाई क्वान के फेस के एक्सप्रेशंस देखकर जान आगे कहता है कि वो और कर भी क्या सकता है, यीबो बहुत ज़्यादा हैवी है, जान उसे कैरी नहीं कर सकता। जिसके बाद जान यीबो को घर लेकर आता है और खुद ही यीबो को संभालते हुए रूम की तरफ ले जाने लगता है, जहां जान को खुद पर ही हैरानी हो रही थी कि उसने गार्ड्स को यीबो की हेल्प क्यों नहीं करने दिया। तभी रूम में लाकर यीबो को बेड पर फेंक कर जान बाथरूम से वेट टॉवल लाकर जैसे ही यीबो का फेस क्लीन करने जाने वाला होता है, यीबो अचानक अपनी आंखें खोलकर बेड पर बैठकर जान को घूरने लगता है, जो देखकर जान पूछता है कि क्या यीबो फाइनली उठ गया है, कि तभी अचानक यीबो खुद को जान की बाहों में गिराकर सॉफ्टली मॉम कहता है, जो सुनकर सरप्राइज्ड होकर जान के हाथ से टॉवल गिर जाता है और वो एक इंच नहीं हिल पाता क्योंकि यीबो जान को हग कर लेता है। और जब थोड़ी देर बाद जान यीबो का नाम लेकर उसे खुद से दूर करने की कोशिश करता है तो यीबो जान को और टाइटली हग कर के फिर से उसे मॉम कहकर पुकारता है, जहां यीबो की हालत समझकर जान कांपती आवाज़ में कहता है कि यीबो उसे छोड़े और मॉम को यीबो के कपड़े चेंज करने दे। जिन शब्दों का यीबो पर अच्छा इफेक्ट होता है और वो जान को छोड़कर अपने दोनों हाथों को हवा में उठा लेता है ताकि जान उसके कपड़े चेंज कर सके। जहां इस वक्त जान को यीबो के फेस पर कोल्डनेस नहीं बल्कि इनोसेंस दिखती है और यीबो जान की बात पर पूरा ट्रस्ट करता है, जो सब देखकर जान का दिल सॉफ्ट हो जाता है और वो समझ जाता है कि ड्रंक होने के बाद यीबो सिर्फ जान पर ही ट्रस्ट करता है। तभी उसने जान के अलावा किसी को भी खुद को छूने नहीं दिया था। फिर जान यीबो के कपड़े चेंज करके उसे सुलाकर जैसे ही जाने लगता है, देखता है कि यीबो अपना हाथ बढ़ाकर कुछ छूने की कोशिश करता है, पर सिर्फ अपने हाथ में ब्लैंकेट पाकर यीबो की बोहें सिकुड़ जाती है, जो देखकर जान को बुरा लगता है और वो अपना हाथ यीबो के हाथ में दे देता है। जहां जान का हाथ पकड़ते ही यीबो के एक्सप्रेशंस सॉफ्ट हो जाते हैं और वो फौरन गहरी नींद में सो जाता है। अगले दिन जब यीबो सोकर उठता है तो पाता है कि कोई उसकी बाहों में सो रहा था और हैंगओवर की वजह से यीबो को अपने आसपास चीज़ों को समझने में दो पल लग जाते हैं, पर जान की खुशबू अपने पास फील करके यीबो फौरन रिलैक्स होकर अपनी बाहों में सोए जान की तरफ देखता है, जो पीसफुली सोता हुआ बहुत क्यूट दिख रहा था, जिसे अपनी बाहों में देखकर यीबो स्माइल के साथ जान की नोज को टच करते हुए सॉफ्टली कहता है, माय लिटिल बॉय, जो लिटिल बॉय यीबो से सिर्फ चार साल ही छोटा था। जिसके बाद यीबो थोड़ी देर तक जान के डेलिकेट फेस को देखते रहने के बाद जान के फोरहेड पर किस करता है, फिर खुद को रोक ना पाते हुए जान की आंखों, उसके नोज टिप और चिन पर भी किस करता है। और जब यीबो फील करता है कि वो शायद खुद को रोक नहीं पाएगा तो फौरन बेड से उठकर बाथरूम में चला जाता है और शावर लेकर रेडी होने के बाद यीबो जब देखता है कि जान तभी भी सो रहा था तो वो जान को अच्छे से कवर करके रूम से बाहर चला जाता है। वहीं थोड़ी देर बाद जान की आंख भूख के मारे खुल जाती है और लास्ट नाइट की सारी बातें याद करके जान जैसे ही अपने साइड में देखता है तो वहाँ यीबो को ना पाकर न जाने क्यों पर थोड़ा डिसअपॉइंटेड फील करता है। फिर जान जैसे ही फ्रेश होकर रेडी होता है तो डोर पर नॉक पाकर पूछता है कि कौन है, तो सरप्राइजिंगली जान को एक फीमेल वॉइस सुनाई देती है जो रिस्पेक्टफुली जान को मिसेस वोंग कहकर एड्रेस करते हुए पूछती है कि जान ब्रेकफास्ट के लिए नीचे आएगा या वो खाना रूम में ही ले आए। जो आवाज़ सुनकर जान जैसे ही डोर ओपन करता है तो अपने सामने एक मिडिल एज लेडी को खड़ा पाता है, जो जान को देखते ही उसे बो करती है और जान सोचता है कि मेंशन में फीमेल स्टाफ कब हायर हुई, कि तभी जान ग्रीट का जवाब देकर पूछता है कि उसका नाम क्या है, तो वो लेडी पोलाइटली कहती है कि उसका नाम चाओ बिंग है और मिसेस वोंग उसे सिर्फ चाओ कहकर भी बुला सकते हैं। जो बात कहकर वो लेडी जान को एक फ्रेंडली स्माइल देती है और जान भी कहता है कि उससे मिलकर जान को अच्छा लगा। फिर जान उससे पूछता है कि यीबो कहाँ है, तो चाओ कहती है कि यीबो सर स्टडी में है। वहीं चाओ की थोड़ी सी बातें सुनकर ही जान को फील हो जाता है कि चाओ सिर्फ एक सर्वेंट नहीं थी। जिसके बाद जान यीबो की स्टडी में जाता है, जहां यीबो अपने लैपटॉप पर कुछ टाइप कर रहा था और बिना ऊपर देखे ही यीबो जानता था कि उसके पास जान आया है। तभी जान की प्रेजेंस फील करके यीबो पूछता है कि क्या उसने अपना ब्रेकफास्ट कर लिया, जिस पर जान नहीं कहता है।
और सोचने लगता है कि लास्ट नाइट यीबो के बिहेव से जान को लगता है कि यीबो के मन में उसके लिए फीलिंग्स हैं, वरना यीबो जान पर इतना ट्रस्ट नहीं करता। जान अपनी कॉम्प्लिकेटेड फीलिंग्स को लेकर पजल्ड ही था कि तभी यीबो जान से पहले ब्रेकफास्ट करने जाने को कहता है। तो जान पूछता है कि क्या यीबो ने चाओ को यहाँ बुलाया है, जिस पर यीबो जान को देखकर कहता है कि चाओ उसकी मॉम का ख्याल रखती थी और उसकी मॉम चाओ को बहुत पसंद करती थी, पर यीबो की मॉम के चले जाने के बाद चाओ ने रिजाइन कर दिया था और अपने घर वापस चली गई थी। और वैसे भी मेंशन में एक फीमेल स्टाफ के होने से बहुत चीज़ों में जान को आराम रहेगा। जो सब सुनकर जान सरप्राइज्ड रह जाता है कि यीबो अपनी मॉम की बातें उसके सामने इतना नॉर्मली कर रहा था और चाओ को यीबो जान के लिए लाया है। जो एक्सप्रेशंस जान के फेस पर देखकर यीबो समझ जाता है कि जान क्या सोच रहा है, तो हल्का सा खांसते हुए यीबो जान से ब्रेकफास्ट करने जाने को कहता है। जिस बात पर ओके कहकर जान जैसे ही डोर तक आता है, एक बड़ी सी स्माइल अपने फेस पर लाकर पलटकर यीबो को देखकर पूछता है कि क्या यीबो को लास्ट नाइट क्या-क्या हुआ वो सब याद है? जिस सवाल पर अपनी आईज नैरो करके यीबो पूछता है, क्या? दरअसल लास्ट नाइट क्लब में यीबो ने सोचा था कि ड्रंक होना प्रिटेंड करके वो अपने और जान के बीच पीस क्रिएट कर लेगा, पर यीबो ने वाइन के इतना स्ट्रांग होने की उम्मीद नहीं की थी और वो एक्चुअल में ड्रंक हो गया था। और यीबो ये तो जानता था कि घर लाकर जान ने उसका ख्याल रखा था, पर पूरी बात यीबो को याद नहीं थी। तभी यीबो के सवाल पर जान कहता है कि यीबो ने ज़्यादा कुछ नहीं किया था और अब जान ब्रेकफास्ट करने जा रहा है। जो कहकर जान मन में सोचता है कि यीबो के एक्सप्रेशन से साफ लग रहा है कि उसे कुछ याद नहीं है और ये बात जान के लिए अच्छा ही था, वरना अगर यीबो को याद आ जाता कि जान ने उसके साथ क्या कुछ किया था तो यीबो नाराज ही हो जाता। तभी जान के ब्रेकफास्ट करते हुए ही यीबो भी ब्रेकफास्ट के लिए आ जाता है और जान अपना ब्रेकफास्ट करते हुए बीच-बीच में अपने सामने बैठे यीबो को चोरी-चोरी देखता रहता है। वहीं दो पल बाद अचानक अपना ब्रेकफास्ट करते हुए यीबो कहता है, ऐसा नहीं है कि तुम उसके जैसे हो, बल्कि सच ये है कि वो तुम्हारे जैसा था। जो बात सुनते ही जान का हाथ चम्मच थामे बीच हवा में ही रुक जाता है और वो हैरान नजरों से यीबो को देखकर पूछता है कि यीबो ने क्या कहा, पर यीबो अपनी बात दोबारा एक्सप्लेन नहीं करता और कहता है कि यीबो अपनी बात सिर्फ एक बार कहता है और अब फ्यूचर में जान को इस बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। जहां स्पून में भरे खाने को अपने मुंह में भरते हुए कंफ्यूज्ड टोन में जान पूछता है कि यीबो की बात का क्या मतलब। जहां यीबो जान से अपना आई कांटेक्ट अवॉइड करते हुए कहता है कि उसे जो कहना था वो कह चुका, दोबारा नहीं कहेगा। और इससे पहले जान आगे कुछ पूछता, यीबो फौरन उठकर जान से कहता है कि उसे कुछ काम है तो वो जा रहा है, पर जान अपना ब्रेकफास्ट पूरा करे। तभी यीबो को डाइनिंग हॉल से जाता देखकर जान फाइनली यीबो की बात को समझता है और खुशी से अपना ब्रेकफास्ट छोड़कर यीबो के पीछे भागकर उसके पास जाकर पूछता है कि यीबो एक्सप्लेन करे ना कि वो क्या कहना चाह रहा था, कौन जान की तरह दिखता था। जिन सवालों को यीबो कम्प्लीटली इग्नोर करते हुए अपने स्टडी रूम की तरफ जाता रहता है और जान का दिल खुशी से भर जाता है। जो कुछ भी यीबो जान को समझाना चाहता था कि जियांग जान जैसा था, जान अलग है, जो बात जान यीबो के मुंह से क्लियरली सुनना चाहता था, पर यीबो अपनी बात दोबारा नहीं कहता। तो जान क्यूटली पाउट बनाकर दोबारा यीबो से बात बुलवाने की कोशिश करता है, पर यीबो फिर भी नहीं कहता। तो जान फाइनली हार मानकर गहरी सांस भरकर उछलता कूदता वापस डाइनिंग रूम की तरफ चला जाता है और जान को खुश देखकर यीबो के फेस पर स्माइल आ जाती है। दूसरी तरफ अपना ब्रेकफास्ट खाना दोबारा शुरू करते हुए जान सोचता है कि यीबो ने कहा जियांग उसकी तरह दिखता था, पर ऐसा कैसे हो सकता है? क्या यीबो जियांग को जान के मिलने से पहले से नहीं जानता था, या फिर ऐसा हो सकता है कि यीबो जियांग से मिलने के पहले से ही जान को जानता था? जो बात सोचकर जान थोड़ा हैरान था, क्योंकि यीबो ने क्लियरली कहा था कि जियांग दिखने में जान जैसा था। तभी रात को अपने रूम में जान यीबो को पूछता है कि क्या यीबो पहले से ही जान को जानता था, जिस सवाल पर यीबो हैरानी से क्या कहता है। और इससे पहले जान और कोई सवाल करता, यीबो जान के लिप्स को अपने लिप्स से ब्लॉक कर देता है और जान को फौरन अनड्रेस करके बेड पर लिटा देता है और पूरे लव के साथ जान को किसिस करने लगता है। वहीं जान यीबो के हर किस के बीच में भी नहीं भूला था कि उसे यीबो से क्या पूछना था, तो वो दोबारा पूछता है, यीबो तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। जिस पर यीबो कहता है कि वो जवाब देना नहीं चाहता। और इतना कहते ही यीबो जान के लिप्स पर इम्पेशेंटली किस करने लगता है, जिसकी वजह से जान के मुंह से सॉफ्ट मॉन्स निकलने लगते हैं। वहीं यीबो ने इस बीच जान को टच भी नहीं किया था, तो जान के सॉफ्ट मॉन्स यीबो में लस्ट भर देता है और यीबो घबराने लगता है कि अगर यीबो ने अपना कंट्रोल खो दिया तो जान कल ऑफिस नहीं जा पाएगा। वहीं जान के मन में भी यीबो को पाने की डिजायर बढ़ रही थी, जो यीबो साफ जान के फेस पर देख पा रहा था। जो सब फील करके जान के ईयर लॉब को किस करते हुए यीबो पूछता है कि क्या जान सच में कल ऑफिस जाना चाहता है, जिस सवाल पर जान अपनी आईज नैरो करके यीबो के सवाल के पीछे का रीजन ना समझते हुए हाँ कहता है। तो जवाब पाकर अपने दांत पीसते हुए यीबो जान से आगे कहता है कि तो फिर वो अपनी सेक्सी आवाज़ें ना निकाले। और इतना कहते ही यीबो के नेक्स्ट सडन एक्शन से जान चीख पड़ता है, जिसके बाद दोनों कम्प्लीटली आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं।
नेक्स्ट डे जब जान सोकर उठता है तो वो डिजी फील कर रहा था और उसके पूरी बॉडी में पेन था। तभी यीबो कम्प्लीटली वेल ड्रेस्ड होकर जान के पास आकर जान के फोरहेड पर किस करके उसके पास बैठते हुए कहता है कि वो जान के ऑफिस कॉल करके उसके लिए ऑफ ले लेता है, जहां यीबो को फुल्ली ड्रेसअप देखकर जान थ्रेटनिंग टोन में कहता है, हाउ डेयर यू यीबो। और इतना कहते ही जान यीबो के कोट को उतार कर यीबो के नेक के अराउंड अपना हाथ डालकर यीबो को किस करने लगता है और यीबो जान को उसे किस करने देता है। फिर थोड़ी देर बाद यीबो जान को किस करने देकर इनडिफरेंटली कहता है कि अब जाकर जान रेडी हो जाए। तो सुनकर जान यीबो को बेमन छोड़कर रेडी होने चला जाता है और अपनी कंपनी जाते हुए भी बैक सीट में बैठकर जान रेस्ट करता रहता है, क्योंकि जान लास्ट नाइट यीबो के फोर्स को झेल नहीं पाया था, जिसने इतने दिनों से खुद को कंट्रोल में रखा हुआ था। वहीं शियाओ ग्रुप पहुंचकर जान को जेनेलिया एंट्रेंस पर ही मिल जाती है, जो जान को देखते ही जान के पास आकर उससे कहती है कि वो ग्रैंडपा को जाकर ना बताए कि जान ने जनीलिया को लास्ट नाइट क्लब में देखा था। तो कहकर जनीलिया जान को ऊपर से नीचे तक देखती है, जिसने एक लॉन्ग कोट और स्नो बूट पहने हुए थे, जिन कपड़ों को यीबो ने जान को घर से निकलने से पहले पहनने को कहा था ताकि उसे ठंड न लग जाए। जिन आउटडेटेड स्टाइल को देखकर जनीलिया जान का मजाक बनाते हुए पूछती है कि ये जान ने क्या पहना हुआ है। अगर यीबो इम्पोर्टेंट नहीं होता तो जान को ऐसे कपड़ों में देखकर ही उसकी एक्साइटमेंट ही खत्म हो जाती। जो बात सुनकर जान डांटते हुए जनीलिया को कहता है कि इससे जनीलिया का कोई लेना देना नहीं है और जनीलिया को खुद अपने बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि इंचे सही इंसान नहीं है। जो सुनकर जनीलिया कहती है कि अगर जान ग्रैंडपा को कुछ नहीं बताएगा तो वो भी ठीक रहेगी। जो बात सुनकर जनीलिया को इग्नोर करके जान बिल्डिंग के अंदर चला जाता है। वहीं जान जैसे ही अपने पूरे दिन के काम को पूरा करके घर जाने वाला होता है, उसे शैनहाई का कॉल आ जाता है, जो जान से उसके साथ बिजनेस ट्रिप पर चोंगचिंग चलने के लिए कहता है और बिना जान को कोई सवाल करने का मौका दिए उसे मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक एयरपोर्ट मिलने का कहकर फ़ोन डिस्कनेक्ट कर देता है। जहां जान शैनहाई की बात सुनकर स्पीचलेस रह जाता है कि उसके ग्रैंडपा जियानमिन या जनीलिया को ना ले जाकर उसे ले जाना चाहते हैं, जो बात जान को हैरान करती है। वहीं जान को पिक करने बोविन की जगह कोई दूसरा ड्राइवर आता है, जो जान के बैठते ही रियर व्यू मिरर से पीछे की तरफ देखने लगता है, जिसे पीछे देखता देख जान पूछता है कि वो पीछे क्यों देख रहा है। तो ड्राइवर रिस्पेक्टफुली कहता है, मिसेस वोंग, कोई हमारी कार का पीछा कर रहा है, आप प्लीज़ सीट को कसकर पकड़ लीजिए। जिस पर जान ऑल राइट कहता है, जिसके नेक्स्ट मोमेंट ही ड्राइवर कार को फ़्लाइट की तरह उड़ाने लगता है, क्योंकि यीजुन ने पहले ही जान को बताया था कि यीबो के सारे चुने हुए ड्राइवर्स रिटायर्ड कार रेसर थे। तभी मेंशन के पास पहुंचकर ड्राइवर जान के कहने पर कार में ब्रेक लगाता है और जान फ़ौरन बाहर निकलकर रोड साइड पर वॉमिट कर देता है, जो कार की स्पीड की वजह से जान के साथ हुआ था। जो देखकर ड्राइवर टिश्यू पेपर के साथ जान के पास आकर उसे सॉरी कहता है। तो जान खुद को क्लीन करके ड्राइवर से कहता है कि वो ठीक है और ड्राइवर ने अपना काम बहुत अच्छा किया है, जिसके बाद जान वापस कार में जाकर बैठ जाता है और ड्राइवर कार को हिल के ऊपर मेंशन की तरफ़ ले जाता है और उनकी कार के जाते ही ठीक उसी जगह पर एक दूसरी कार आकर रुकती है और इंजे कार से बाहर आकर हिल के ऊपर बने यीबो के मेंशन की तरफ़ देखकर सोचती है कि काश वो यंग मास्टर वोंग से हुकअप कर सके तो कितना अच्छा हो जाएगा। बेशक वो यीबो डिसफिगर्ड और अगली है, पर इंजे के चाम के आगे खुद को सरेंडर कर ही देगा। वहीं मेंशन पहुंचकर जान सीधे अपने रूम में जाकर पैकिंग शुरू करने लगता है कि तभी उसे याद आता है कि उसने तो ग्रैंडपा से पूछा ही नहीं कि वो कितने दिनों के लिए जा रहे हैं। पर जान खुद ही एज्यूम करता है कि वो बिज़नेस ट्रिप एक हफ़्ते से ज़्यादा के लिए नहीं जा रहे होंगे, इसलिए जान एक हफ़्ते के लिए अपने कपड़े पैक करने लगता है कि तभी उसे रूम के डोर खुलने की आवाज़ आती है। तो जान पलट कर देखता है कि ये वो डोर पर ही खड़ा था, जिसे देखकर जान स्माइल के साथ कहता है, तुम वापस आ गए? तभी ये वो जान के पास आकर उसे अपनी तरफ़ खींचकर किस करने लगता है, जिस किस में जान फ़ौरन मेल्ट हो जाता है। फिर अपना किस ब्रेक करके यीबो जान को कहता है कि ये जान का इनाम था। जो बात सुनकर जान स्माइल करता है। तभी जान को कपड़े पैक करता देखकर यीबो पूछता है कि क्या जान बिज़नेस ट्रिप पर जा रहा है, जिस पर जान बता देता है कि ये बिज़नेस ट्रिप उसके ग्रैंड पा का लास्ट मिनट डिसीज़न है, तो अब जान को कल ही जाना है। जो बात सुनकर यीबो अपनी आईज नैरो करके कुछ सोचने लगता है, जो देखकर जान पूछता है कि यीबो क्या सोच रहा है। जो सवाल सुनकर यीबो लो वॉइस में कहता है कि जान को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जान के ग्रैंडपा जियानमिन के मुकाबले ज़्यादा स्मार्ट हैं, तो वो कोई स्टूपिड हरकत नहीं करेंगे। जो बात जान से कहकर यीबो सोचता है कि शैनहाई यीबो का सच जानता है, तो पता नहीं शैनहाई जान को साथ ले जाना क्यों चाहता है। पर चाहे कुछ भी हो, शैनहाई अच्छे से जानता है कि उसे जान को सही सलामत वापस लाना होगा। वहीं यीबो की बात पर जान कहता है कि यीबो जान के ग्रैंडपा को बहुत अच्छे से जानता है, जिस बात पर हाँ कहकर यीबो जान की पैकिंग में हेल्प करने लगता है।
तो गाइज आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन मैं यहीं रोकती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। तो गाइज अगर आपको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने likes इस video पर ज़रूर दीजिएगा और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर करना मत भूलिएगा। I know guys कि मैं पिछले कुछ कमेंट्स का रिस्पॉन्स नहीं कर पाई हूँ, पर ट्रस्ट मी मैंने सारे कमेंट्स पढ़े हैं, बस उनको रिस्पॉन्स करना बाकी है। तो मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। जो कोई भी चैनल पर नए आ रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं जल्द लौटूंगी नेक्स्ट वीडियो एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए बाय।